जय हिंद एवरीवन। सो आज हमारा supervisor का एग्जाम खत्म हो चुका है। इस वीडियो में मैं आपको आज के एग्जाम की कुछ एनालिसिस बताऊंगा कि बेसिकली क्या किस तरह का कौन सा पोर्शन डिफिकल्ट था, किस में से मार्क्स लिए जा सकते थे, किस तरह का क्वेश्चन पूछे गए। सेकंड हम देखेंगे कि कट ऑफ क्या हो सकता है, प्रिडिक्टेबल है बट कट ऑफ जो है एग्जैक्टली मैं आपको यहाँ पर नहीं बताऊंगा। The thing is that कि कट ऑफ को प्रिडिक्ट करना पॉसिबल नहीं है मेरे एंड पर, क्योंकि कुछ सोशोलॉजी के ऐसे जिनका सोशोलॉजी सब्जेक्ट है उनको ग्रेस मार्क भी दिए जाएंगे। और मैंने ऑल दो टेलीग्राम पे पोल शेयर करा था बट मुझे इस पोल पे बिलीव नहीं है, क्योंकि कुछ ऐसे रैंडमली भी इस पे जो है अपना व्यू दे सकते हैं। और कुछ मुझे जो है मेल्स वगैरह आई हैं उनके बारे में बात करेंगे, प्लस क्या आगे फ्यूचर होगा उसके बारे में भी कुछ हम डिस्कस करेंगे। सो, सबसे पहले हम एग्जाम की बात करें, आज के एग्जाम की अगर मैं बात करूं पर्सनली तो देखो, अगर मैं स्पेशलाइजेशन पोर्शन छोड़ के बात करता हूं, ठीक है, स्पेशलाइजेशन को एक सेकंड साइड रखो, उसको छोड़ के बाकी पोर्शन की बात करता हूं, तो वो पोर्शन बिल्कुल भी डिफिकल्ट नहीं था। आप डिफिकल्ट किसको मानते हो? फॉर एग्जाम्पल अगर कंप्यूटर पोर्शन था तो कंप्यूटर में अगर दो तीन क्वेश्चन डिफिकल्ट आ रहे हैं तो वो वो डिफिकल्ट नहीं कंसिडर किया जाएगा, क्योंकि आप ये थोड़ी प्रिडिक्ट कर सकते हो एक सौ बीस के एक सौ बीस क्वेश्चन आपके आते हो, ये नहीं होता है, ठीक है। और अगर सपोज करो कुछ पोर्शन डिफिकल्ट आता है वो सबके लिए डिफिकल्ट आता है, ऑटोमेटिकली कट ऑफ नीचे आ जाता है, ठीक है। तो इस चीज़ की तो मतलब टेंशन नहीं होनी चाहिए। देखो कंप्यूटर के दो तीन क्वेश्चन डिफिकल्ट थे, बट फॉर एग्जांपल जैसे एम एस एक्सेल के रिलेटेड जो क्वेश्चन थे आपके पास, या वो जो एम एस एक्सेल के क्वेश्चन थे या I T वाले क्वेश्चन थे, वो क्वेश्चन डायरेक्टली एन आई सी वाला क्वेश्चन वो सारे मैंने पढ़ाए हुए हैं। अगर आपने वो लेक्चर देखे होंगे एमएस वाले तो उसमें वो कवर थे। उसके बाद जैसे फॉर एग्जांपल जीके, देखो यार जीके का मुझे ऐसा ऐसा कोई भी ऐसा क्वेश्चन नहीं लगा जो मैंने किसी ना किसी वीडियो में पढ़ाया ना हो आपको। तो जीके का ऑलमोस्ट सारे क्वेश्चन मैंने आपको पढ़ाए थे। इवन अगर मैं आपको बताऊं हम एग्जाम में गलती कहाँ करते हैं, फॉर एग्जाम्पल जैसे एक क्वेश्चन आपको आया था जिसमें बच्चों ने गलती करी होगी कि लोकसभा में कितनी सीटें मिली हैं, जिसमें आपको डिफरेंट स्टेट्स बताई गई थी। माना ये आपको नहीं आता था कि लोकसभा में किसकी कितनी एलोकेशन थी, किस किस स्टेट को ज़्यादा एलोकेशन थी, बट आपको इतना तो पता है ना कौन सी सबसे ज़्यादा पॉपुलर स्टेट थी। मैंने कल परसों के लेक्चर में आपको बताया था सबसे पॉपुलर कौन सी है, उससे कम कौन सी है। तो जिसकी ज़्यादा पॉपुलेशन थी उसकी सबसे ज़्यादा सीट्स होंगी लोकसभा में। तो इस तरह से कंसेप्चुअली एग्जाम में बैठ के चीज़ों को देखना होता है, ठीक है। और मैथ रीजनिंग के क्वेश्चन भी डायरेक्टली जिस तरह से मैंने आपको समझाए थे, जैसे टाइम एंड वर्क का क्वेश्चन हो गया और भी क्वेश्चन जो थे जिस तरह से मैंने आपको रूल्स बताए थे उसी बेसिस में हमने मतलब मिनिमम टाइम में जो कवर करा था उसके रिलेटेड बहुत से क्वेश्चन एग्जाम में आए। मेरे को बहुत से बच्चों ने स्क्रीनशॉट भेजे हैं जो डायरेक्टली क्वेश्चन आए प्लस एक्सप्लेनेशंस के भी क्वेश्चन आए। आपको जैसे मैंने विटामिन में इंफेसाइज करा था, विटामिन पढ़ के जाओ तो विटामिन के कितने क्वेश्चन आपको एग्जाम में दिखे हैं, ठीक है। अब बात करते हैं कि देखो मैं तो ऐसे नहीं बोलता कि इतने क्वेश्चन या मेरे को वो करने की आदत नहीं है, but the thing is that मैंने नोटिस करा है, खुद जब पेपर को एनालाइज करा 70 टू 75 क्वेश्चन जो है ना वो डायरेक्टली आप देख सकते थे एग्जाम में, चाहे वो एक्सप्लेनेशन के थ्रू समझाए गए हों या डायरेक्टली क्वेश्चन एग्जाम में अपीयर हुए हैं। अब मैं अगर स्पेशलाइजेशन पोर्शन की बात करूं ना तो देखो स्पेशलाइजेशन पोर्शन में 30 तक क्वेश्चन जो थे वो सीधे थे, ठीक है, 25-30 क्वेश्चन सीधे थे। उसके बाद क्वेश्चन कंसेप्चुअल थे, वो डायरेक्टली नहीं थे। और 10 मान लेता हूं 10 से क्वेश्चन जो स्कीम से पूछे थे वो स्कीम थोड़ी इतनी ईजी नहीं थी और बिल्कुल फैक्चुअल थी, उसमें गलती हो सकती है। बट 20-30 क्वेश्चन छोड़ के जो 90 क्वेश्चन था आपके पास, 90-95 क्वेश्चन जो है वो था करने लायक और आपका कटअप भी उतना हाई नहीं जाने वाला इस एग्जाम का, ठीक है। तो the thing is that आपको यहाँ पर ये चीज़ें समझनी है कि बेसिकली जो हमने पढ़ाया है आपको वो एग्जाम में रिफ्लेक्ट करा है, रिफ्लेक्ट नहीं करता तो ये देखो आज मतलब कितने कमेंट्स मैं अभी जो मेल्स हैं उसमें देख रहा हूँ कि कितने क्वेश्चन है और कुछ कुछ तो ऐसा बोल रहे हैं कि सर अगर आपने एंड टाइम पर हमने लेट पहुंचे, हमने सिर्फ वो देखी लास्ट रिवीजन, जैसे पलमेरो प्रोटोकॉल वाला क्वेश्चन था, मतलब उन्होंने सबसे लास्ट में वीडियो देखी और सर तब भी हमारे जो है 70 से 75 तक बन रहे मार्क्स, तो अगर हमने पहले किया होता तो हमें कितनी हेल्प मिलती। तो ये बहुत से बच्चों ने मुझे मेल करा, बट the ये चीज़ मैटर नहीं करती है basically. The thing is that आपका एग्जाम क्वालिफाई हुआ या नहीं हुआ वो इस पे डिपेंड करता है कि आपने बेसिकली एग्जाम में उस पीयर प्रेशर में कैसे वर्क करा है। देखो यार, ये लाइफ लर्निंग प्रोसेस होता है। आज देखो आप में से बहुत सारे अभी डिजेक्टेड फील कर रहे होंगे, ठीक है, उनको बहुत गुस्सा भी होगा, ठीक है, मे बी उनको लग रहा होगा कि मतलब उनका नहीं होगा, काइंड ऐसे डिजेक्टेड भी फील कर रहे हो। देखो आज आपका दिन नहीं था, मैं कितनी बार इस चीज़ पर एम्फेसाइज करता हूँ, बट सिर्फ इस चीज़ पर ध्यान मत देना, आपने कुछ सीखा भी है, आपने इस एग्जाम को देखकर कुछ सीखा भी है, इस चीज़ को भी आप अपने दिमाग में थोड़ा रखो। अब नहीं था लग तो क्या कर सकते हैं, बट अभी भी होप नहीं करनी हो, छोड़नी होती है, आगे भी डिफरेंट एग्जाम्स के हैं, हम प्रिपरेशन करेंगे। और देखो सेकंड थिंग is that अगर आप बात करो कि अगर आप इस, इस जो हमारा पढ़ा है, इस बेसिकली इस एग्जाम में आप अगर एक्सपेक्टेड बोलते हो कि कितना कट ऑफ जाएगा, वो प्रिडिक्ट करना डिफिकल्ट है। क्यों? क्योंकि मैंने अभी एक पोल डाला था टेलीग्राम पे, तो मैंने देखा कि वहाँ पर 67 लोग वोट करेंगे, उनके 85 परसेंट, 85 से ज़्यादा मार्क्स हैं, ठीक है, 87 करें 80 से 85 के बीच में, इस तरह से सारे मैंने यहाँ पर ये पोल डाला था। But the thing is that इस पोल में कोई भी पार्टिसिपेट कर सकता, तो मे बी जो सुपरवाइजर का एस्पिरेंट नहीं हो वो भी कर रहे हो और कोई एग्जैक्ट भी नहीं बता रहे हो, उससे छोड़ के सोशोलॉजी इनका सब्जेक्ट है उनको एक्स्ट्रा मार्क्स में, तो ये वाला फैक्टर भी बीच में रहता है। तो ऑल एंड ऑल कोई एग्जैक्ट जो है कट ऑफ यहाँ से डिसाइड करना ईजी नहीं है। बट अगर आप मुझे कमेंट सेक्शन में अपने एग्जैक्ट मार्क्स बताओगे, प्लस अगर आप मेल मुझे कर दो awakening classes, awakening classes 1343 इस पे मेल कर दो 1343@gmail.com, तो मैं कहीं किसी नतीजे पे पहुंच सकता हूं। अभी तक मुझे कुछ मेल्स आई हैं जिसमें जो मैक्सिमम मुझे जो नंबर्स मिले वो 80 से 90 के बीच में नंबर्स मिले और 70 टू 80 के बीच, 80 से 90 के बीच में मुझे 5-6 बच्चों ने बताया, ठीक है, तो इतने नंबर्स मिल रहे हैं, तो मतलब 90 से तक ही इतने मुझे नंबर्स मिले। तो अगर आपके हैं उससे ऊपर तो ये आप मुझे बता सकते हो। अगर आपको अच्छा कुछ हमारे से सीखने को मिला है तो आप मुझे इस कमेंट सेक्शन में बता सकते हो, आप अपना गुस्सा भी कर सकते हो, कंप्लीमेंट भी दे सकते हो, कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। देखो मैंने अपने एंड पे जितना हो सकता था मैंने आपके लिए किया है और बहुत सारे क्वेश्चन, बहुत सारे क्वेश्चन एग्जाम में आए, फुल कोर्सेज भी नहीं थे, एमसीक्यूज के थ्रू रिवीजन करवा के आपको पढ़ाया गया, बट आपके रिवीजन सेशन से भी आपको बहुत हेल्प मिली है एग्जाम में, और मैं फ्यूचर में भी आपके लिए ऐसे कंटेंट और डिफरेंट एग्जाम्स के लाने की कोशिश करता रहूँगा। और मैंने कमेंट सेक्शन में एक चीज़ बहुत नोट करी और मुझे जो मेल्स आ रही हैं अभी और पर्सनल टेलीग्राम पे मेरे ग्रुप मेंबर्स को मैसेजेस आ रहे हैं, तो बहुत सारे बच्चे जो है मैसेजेस में बोल रहे हैं कि सर नेक्स्ट एग्जाम जो है अभी जो आने वाले हैं उनके लिए क्या आपका एजेंडा रहेगा, कुछ पेड कोर्सेज स्टार्ट करो, आप पेड कोर्सेज प्रोवाइड करो। देखो मैं कोई पेड कोर्स स्टार्ट नहीं करने वाला हूँ, सारा आपको यूट्यूब में ही प्रोवाइड किया जाएगा, ठीक है। और मैं अभी विद इन वन और टू डेज में आपको बता दूंगा किस एग्जाम की प्रिपरेशन हम स्टार्ट करेंगे। तो आने वाले एग्जाम से देखो एक दो दिन आप ब्रेक लो, अगर आपका अच्छा एग्जाम हुआ है, अच्छे मार्क्स बन रहे हैं, 80 प्लस बन रहे हैं या 70 प्लस बन रहे हैं, अभी कुछ भी नहीं बताया जा सकता, बट अगर आपके सेव बन रहे हैं तो भी आपको एक दो दिन ब्रेक लेनी चाहिए, और जिनके नहीं बन रहे हैं तो बिल्कुल एक दो दिन आराम से ब्रेक लो, उसके बाद हम वापस से प्रिपरेशन करेंगे। अभी एग्जाम्स हैं और नोटिफिकेशंस भी आनी है, बाकी उसके साथ और भी कुछ कर सकते हो। एक एग्जाम आपका फ्यूचर नहीं प्रिडिक्ट करता है, सिर्फ ये चीज़ भी आपने ध्यान रखनी है। और प्लीज़ डिजेक्टेड फील मत करना इस पॉइंट ऑफ टाइम में। I know बोलना आसान है, बट आप जिस जगह पर हो वहाँ पर कोई भी होगा, अगर आपका नहीं अच्छा गया एग्जाम, कोई प्रेशर की, जैसे फॉर एग्जाम्पल मेरे कुछ ऐसे फ्रेंड्स हैं जिनसे मेरी बात हुई, उनका उनके पाँच छः क्वेश्चन तो गलत मार्क हो गए, गलत मार्क हो गए। फॉर एग्जांपल एक क्वेश्चन जो था जिसमें वो पूछा था कोई नॉट फीचर है किसी का, तो उसने वो नॉट वर्ड नहीं बढ़ा। मैंने इन चीज़ों में बहुत फोकस करा था, कईयों को विटामिन वाली वीडियो रिवाइज नहीं करी तो विटामिन से कितने क्वेश्चन आए। तो but the thing is that कई बार हम नहीं कर पाते, हमें टाइम नहीं होता या हम गलती से गलत मार्क कर देते हैं, तो ये सब चीज़ें एग्जाम्स में होती हैं। इसलिए मैं आपको बोल रहा था कि आपको इन चीज़ों पे ध्यान देना चाहिए, बट इस चीज़ों से हमें सीखना है अपने फ्यूचर के लिए, ठीक है। और नेक्स्ट एग्जाम के लिए हम तैयारी करेंगे, तो इसके लिए मैं आपको एक चीज़ मैं आपको बता दूं, जो क्वेश्चंस हैं वो बहुत से आए और बहुत सारे मेरे साथ शेयर भी हुए हैं। अगर मैं टेलीग्राम पे स्क्रीनशॉट लेके शेयर भी कर सकता हूँ, बट उसमें कुछ नहीं है, आपने एग्जाम दिया, आपको पता है कि कितना पढ़ा हुआ मेरे से आया कितना नहीं आया। बट आप मुझे एक चीज़ ज़रूर बताना कि आपके कितने मार्क्स बन रहे हैं, आप मुझे मेल कर देना awakeningclasses one three four three at the rate Gmail dot com में, और मैं आपको वहाँ पर उसके बिहाफ में मैं आपको बता दूंगा कि कितना कट ऑफ जा सकता है। अभी तक कट ऑफ प्रिडिक्ट करना मेरे लिए इतना मतलब सिंपल नहीं है, तो मैं नहीं बताऊंगा क्योंकि इससे टेंशन क्रिएट होती है। यहाँ पर हमारा काम कट ऑफ जो है बताना नहीं है, हमारा काम आपको पढ़ाना है और आपका एग्जाम क्वालिफाई करवाना। तो मैं आपको एश्योरेंस देता हूँ आने वाले एग्जाम्स में भी आपको अच्छी वे में प्रिपरेशन करवाऊंगा, यहीं यूट्यूब पर, कहीं और पेड कोर्सेज में आपको जाने की जरूरत नहीं है। तो अगर आपका कोई भी राय है या कुछ भी आप बोलना चाहते हो तो आप कमेंट सेक्शन में बोल सकते हो। Once again I wanna से कि मतलब बिल्कुल भी डिजेक्टेड फील मत करना, ये लाइफ में अप्स डाउन चले रहते हैं। इस टाइम देखो यार, आप भी समझदार हो कि हमारे पास पोस्ट सिर्फ 180 के करीब हैं, 186 या 180 के करीब पोस्ट हैं, और कितना बच्चा एग्जाम देता है, तो सभी तो नहीं क्वालिफाई हो सकते और एक दिन में होता भी नहीं है उसका, उस दिन दिन भी नहीं होता किसी का, तो ये सारी चीज़ें होती हैं। But the thing is that आपको अपना काम थोड़ा मेंटेन करना है और आपको वापस अगर आप इस सेक्टर में जाना चाहते हो, प्राइवेट सेक्टर कहीं भी जाना चाह सकते हो, तो वहाँ पर आप जाने की कोशिश करो। और अगर आप गवर्नमेंट एग्जाम्स की तैयारी करना चाहते हो JKSSB की, तो I am with you, मैं आगे भी आपको प्रिपरेशन करवाता रहूँगा। मैंने अपने एंड पे कोई कसर नहीं छोड़ी और मैंने जितनी मेहनत करी है वो रिफ्लेक्ट भी हुई है। बट अब आपने भी बहुत मेहनत करी है, बट कई बार लक नहीं हो सकता है, तो ये चीज़ों को नहीं करना है। और बहुत से बच्चों के बहुत अच्छे मार्क्स हैं, वो भी जो है मेल वगैरह कर रहे हैं, तो जिनके जितने मार्क्स हैं आप मुझे मेल कर सकते हो। पर्सनली मैं सभी मेल्स का रिप्लाई नहीं कर पाऊंगा, बट the thing is आप मुझे मेल करोगे एटलीस्ट मेरे तक वो चीज़ें पहुंचेगी, ठीक है। और बाकी आप कमेंट सेक्शन को भी यूज़ कर सकते हो। तो this is it and have patience अगर किसी का अच्छा नहीं हुआ है। Thank you so much for watching.